दोस्तों मैं हूं नसीत अगाले और आप देख रहे हैं आज की नियूज आज की नियूज में आपका स्वागत ही कर दोस्तों में आपका स्वागत है दुर्भागे से देश की माइनोरिटी को उस छल में उस छलावे में ऐसा ब्रमित रखा गया है उसों भईवीत रखा गया है अच्छा होता उसके सिख्षा की जिनता होती अच्छा होता उसमाज के अन्य वर्गों की बरावरी में उनका भी आर्थिक समाजिक विकास होता लेकिन बोडबेंग की राजनीती में एक छलावा एक काल्पनिक भाए एक काल्पनिक वातावारण और डर का माहूल पैदा करके उनको दूर भी रखा दबा करके भी रखा और सिर्फ चिनाओं में उप्योग करने का खेल चला 2019 में आज मैं जिम्मेवारी के साथ आपसे अपेक्षा करने आया हूँ अब जब समीधान को के सामने सर जुका करके आपके सामने खड़ा हुआ हूँ तब मैं आपसे आगरह करूँगा कि हमें इस छल को भी छेद कर रहा है हमें विश्वाद जीतना है 1857 का स्वातम पर संग्राम इस देश की हर कोम हर जात हर पंद कंदे से कंदा मिला करके अंग्रेश सल्टनत के खिलाब ड़ाए लड़ करके आज जब हम आज जब हम आज़ाजी के 45 साल के दर्वाजे पर दस्तक देनी के तैयरी कर रहे हैं तब देश की एकता और खंडिता के लिए भारत के समिधान की सपत लेने वाले हम सब के लिए दाई तो बनता है उस अठारश सल्टावन के स्पिरिट को फिर से एक बार पैदा करे और उस समय अठारश सल्टावन में गुलामी से मुक्ति के लिए कंद्र से कंद्र मिदा करके लड़ना है और सब को साथ लेकर के चलना यह भाए डार काल्पिनिक जो चीज़े बनाई है उसमें छेट करना हम सब के जीवन और आचर और अबारी जुमान से भी निकलना चाहिए एक बहुत बड़ी दाईत्व है उस दाईत्व को हमें निभाना है देश ने हमें और जैसे मैंने कहा जो हमने वोड़ देते हैं वो भी हमारे हैं जो हमारा गोर विरोध करते हैं वो भी हमारे हैं क्यों प्रवादान की साक्षिम यह वो समिधान है जिस पर देश के उन महापुरूसों का स्थाक्षर है जिस पर बाबा साब आमबेड करके एक एक शब्द पर उनकी कलम का असर है और इसलिए उसकी साक्षिम है आज हम मन में संकल पकरके चले कि इस देश के सबी बर्गों को और तो एक मातर मार्ग हम समने मिलकर के 21 सदे में इंदुस्तान को नई उचाईयों पर ले जाना है कोई पीछे नहीं रहना चाहिए कोई इस विकास जाता में छुट नहीं जाना चाहिए पंत के आधार पर जात के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए इस संकल को और बजबुती से हम करते आये हैं और अधिक टाकत से करते रहना है और उसको प्राथफिक्त देते हुए चलना है और इस चल को छेद करना है जी यह उनको हम हैंडोर करके बैठे रहेंगे मुझे मंजूर नहीं अब हम चूप रहते हैं इसी का फाइदा उठा रहे हैं आर यह हमारा मंत रहे हैं अभी हाली में अभी हाल में साउदी अरब ने वहां के क्राउन प्रिंस बारत आये थे तो उनके सम्मान में भोजन था तो भोजन पर हम बाते कर रहे थे बातों बातों में मैंने उन्हें कहा कि देश ये हिंदुस्तान में तेज गती से आर्थिक विकास हो रहा है हमारा मद्यंबर का दाइरा बढ़ता जला जा रहा है लोग गरीबी से भारा आ रहे हैं तो उनके मन में भी नहीं नहीं इच्छाए जगती है तो उन्हें मुझे पुझा क्या मैंने के हमारे मुसल्मान भाई अब बड़ी मात्रा में हज के लिए जाना चाहते हैं लेकिन आपका कोटा कम पड़ रहा है तो उन्हें का मोदी जी बताइए मैं क्या करूँ मैंने का भारत का कोटा बढ़ा दीजिए और आपको खुशी हो होगी दो लाग कर दिया दो लाग दुनिया में किसी भी देश का कोटा नहीं बढ़ा हमारे देश के मुसल्मान हज यांत्रा कर सके इसलिए कोटा बढ़ गया यह भारत के आवाज सुनी जा रही है इतना ही नहीं मैंने दूसरी बात कही मैंने क्राउन परिंसे कहा कि भारत के नौजवान साओधिय एरविया में रोजी रोटी कमाने आते हैं मजदूरी करते हैं काम करते हैं जाजातर हमारे गरीब परिवारों से होते हैं भले भोले लोग होते हैं मेहनत करते हैं जाजातर मेरे मुसल्मान परिवारों से होते हैं अब उनसे कुछ छोटी मोटी गल्टिया हो जाती हैं उनको वहां के कानुन का पालन नहीं कि पता होता हैं और बेचारे जेल चले जाते ह और सालों तक जेल में रहते हैं मैंने कहा मुझे आपकी मदद चाहिए उन्होंने कहा क्या चाहिए मैंने कहा जल्दी से उनका केस चले और उनको जेल से रिहाई कर दिया जाए उन्होंने कहा मुदी जी आपने कहा है न मैं आज़ आपको शाम तक जबाब दे दूगा आप हरान हो जाएंगे साउदी अरविया के क्राउन प्रिंस शाम को रास्पती भवन में जब हम डिलर पर बैठे थे तो नहीं रहें का मोदी जीज पुछ मिठा खालो मैंने का किस बात का बोले साउदी की जेल में बारत के जो आठ सो पचास लोग थे उनको छोड़ दे का मैंने फैसला कर लिया ये होता है दुनिया के साथ नाता भाई मैं इन फैसलों के लिए साउदी अरव को क्राउन प्रिंस को रदैपुरवक धन्यवाद देता हूँ भाई साथियों ये विदेश में बारत के बत्ते प्रधाव